दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि किसी भी photo का जो background है आप इसको कैसे चेंज कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे समय पर दोस्तों ऐसे बहुत सारे photo हमारे पास होता है जिसका background जो है वो इतना खास नहीं होता है, ठीक है। तो दोस्तों इस सिचुएशन में सिर्फ दो मिनट लगाकर उस background को आप इरेज करके एक न्यू background जो है वो आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास इसी तरह का कोई भी photo है जिस photo का आप background जो है इसको आप इरेज करना चाहती हैं यानी कि चेंज करना चाहती हैं, तो मेरे साथ बने रहे और वीडियो को प्लीज़ एंड तक का देखते रहिएगा। तो दोस्तों किसी भी photo का जो background है इसको चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, आपके पास यहाँ पर एक application की ज़रूरत पड़ेगी। वो application आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप प्ले स्टोर को ओपन करेंगे और प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद में यहाँ से आपको सर्च करना है background इरेजर, ठीक है। सिंपली यहाँ पर आपको सर्च करना है background इरेजर और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा background इरेजर। तो इस application को सबसे पहले अपने फ़ोन पर इंस्टॉल करना है। जैसे कि दोस्तों इस application को मैं पहले से इंस्टॉल करके रखा हूँ, तो मैं यहाँ से बैक करता हूँ और यहाँ से मैं background इरेजर जो application है इसको मैं ओपन करता हूँ। जैसे आप इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद में यहाँ पर फर्स्ट टाइम कुछ परमिशन मांगेगा, आपको यहाँ से अलाउ करना है और इसके बाद में यहाँ पर आपके सामने इसी तरह का इसका इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको लोड ए photo पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको लेकर आएगा सीधा अपनी गैलरी पर। गैलरी पर आने के बाद में उस photo को आपको सिलेक्ट करना है जिस photo का आप background जो है इसको इरेज करके चेंज करना चाहती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आ, ये जो एक photo है इस photo का जो background है इसको मैं यहाँ पर इरेज करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैंने photo सिलेक्ट कर दिया। photo सिलेक्ट करने के बाद में सीधा आपको यहाँ पर लेके आएगा। यहाँ पर आने के बाद में सबसे पहले आपको करना क्या है, ये जो photo है photo का जो एक्स्ट्रा पार्ट है सबसे पहले यहाँ से आपको इसको यहाँ से क्रॉप कर लेना है, ठीक है। यहाँ से क्रॉप करके एक्स्ट्रा जो पार्ट है photo का इसको यहाँ से पहले ही आपको हटा देना है। इसके बाद में यहाँ पर आपको डन पर क्लिक करना है। डन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने इसी तरह का आएगा। यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पर आपको ऑटो कलर पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको एक यहाँ पर इरेज करने का आपको यहाँ पर आइकॉन देखने को मिलेगा। इसको यहाँ पर ये जो photo है इस photo के background पर जहाँ पर एक कलर है यानी कि सेम कलर है इसके ऊपर लाके आपको इस तरह का छोड़ देना है, ठीक है। जैसे जैसे आप इसको छोड़ेंगे तो ये जो आ, सेम कलर जितना होगा ये टोटली इरेज हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको इसी तरह का इरेज करना है और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके बाद में आपको किस तरीके से मैनुअल करना है। तो जितना सेम कलर है यहाँ से मैं सबसे पहले इसको इरेज कर लेता हूँ, ठीक है।
अब आपका जो background है इसको मैनुअल इरेज करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप मैनुअल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये जो एरो आपको मिलता है इसको यहाँ से आप छोटा या बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फुल बड़ा रखता हूँ और उसके बाद में इसी तरह का जो बाकी का पार्ट आपका रह गया इसको यहाँ से आपको इस तरह का मैनुअल करना है, ठीक है। मैनुअल यहाँ से आपको इरेज करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरा जो photo का background था ये इरेज हो चुका है। इसके बाद में यहाँ पर आपको डन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको सेव पर क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कुछ एड्स देखने को मिल सकता है। एड्स खत्म होने के बाद में यहाँ पर आपको इस तरह का क्रॉस बटन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको बैक कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका photo जो है इसका background इरेज हो चुका है। इसके बाद में इस photo के background पर और कोई भी सिनारियो वगैरह लगाने के लिए यहाँ पर अगर आप चाहे तो पिक्सल लैब को भी यूज़ कर सकती हैं और अगर आप चाहे तो पिक्सार्ट को भी यूज़ कर सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा पिक्सल लैब को, ठीक है। तो पिक्सल लैब जो application है ये भी आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। आप प्ले स्टोर पर जाके पिक्सल लैब जो है इसको अपने फ़ोन पर इंस्टॉल कर सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ से मैंने पिक्सल लैब ओपन कर लिया। पिक्सल लैब ओपन करने के बाद में यहाँ पर आपको एक टेक्स्ट देखने को मिलता है। यहाँ पर डिलीट पर क्लिक करके सबसे पहले आप इसको डिलीट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर ये जो photo है इसके background पर जो भी लगाना है वो आप सबसे पहले डाउनलोड करके रख लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर मैंने गूगल से एक background जो है वो डाउनलोड करके रखा है। तो इसको यहाँ पर लेने के लिए आप यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यूज़ इमेज फ्रॉम गैलरी, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक background जो है वो यहाँ पर डाउनलोड करके रखा है। तो आपको इसको सिलेक्ट करना है और इसके बाद में अगर आप चाहे तो इसका साइड वगैरह थोड़ा बहुत अगर आप इरेज करना चाहते हो तो आप कर सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा कर लेता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो ये जो है यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद में यहाँ पर आपका जो photo है ये photo इसके सामने आपको लगाना है तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप इंपोर्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका जो photo इरेज किया हुआ है इसको यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा जो photo है ये आ चुका है। तो यहाँ पर मैं ये जो photo है इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। तो इसी तरह दोस्तों इसको आप सही से सेट करेंगे और सेट करने के बाद में अगर आप चाहें तो यहाँ पर इसके ऊपर आप कुछ फ़िल्टर भी यूज़ कर सकती हैं। जैसे कि यहाँ पर आप कलर पर क्लिक करेंगे और यहाँ से अगर आप चाहें तो फ़िल्टर वगैरह भी यूज़ कर सकती हैं, ठीक है। यहाँ पर आप जो भी फ़िल्टर यूज़ करना चाहती हैं यहाँ से आप कर सकती हैं। इसके बाद में यहाँ से आप ब्राइटनेस जो है इसको भी कम या ज़्यादा कर सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़ें मिलता है, अगर आप चाहें तो इसको यूज़ कर सकती हैं। तो यहाँ पर मेरा जो photo ये सेट हो चुका है, इसको सेव करने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर आप सेव एज इमेज पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डिफ़ॉल्ट। आपको यहाँ पर डिफ़ॉल्ट नहीं करना है, यहाँ पर आपको वेरी हाई या तो अल्ट्रा करना है ताकि यहाँ पर आपका जो इमेज सेव होगा ये एच डी क्वालिटी में होगा, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर आप सेव टू गैलरी पर क्लिक करेंगे।
यहाँ पर आपका जो गैलरी है इसको ओपन करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पर यहाँ पर मैंने अभी अभी ये जो photo है इसको यहाँ पर मैंने background change करके एक न्यू background यहाँ पर लगाया। तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से कोई भी photo का background जो है इसको चेंज करके एक न्यू background जो है वो आप लगा सकती हैं, ठीक है।